Praise the Lord. कोई दिया जला के बर्तन से नहीं ढाकता और ना खाट के नीचे रखता है, परंतु दीवट पर रखता है कि भीतर आने वाले प्रकाश पाए। कुछ छिपा नहीं जो प्रगट ना हो, और ना कुछ गुप्त है जो जाना ना जाए और प्रगट ना हो। इसलिए चौकस रहो कि तुम किस रीति से सुनते हो, क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और जिसके पास नहीं है उससे वह भी ले लिया जाएगा जिसे वह अपना समझता है। लूका रचित सुसमाचार 8 अध्याय 16 नंबर से 18 तक पढ़ा है। पवित्र आत्मा जब किसी व्यक्ति को मिलता है तो उसको ऊपर का ज्ञान मिलता है जो स्वर्ग से आता है, और वो पृथ्वी के ज्ञान से मेल नहीं खाता। वो एक ऐसी रोशनी बन जाता है एक व्यक्ति के अंदर जो बर्तन से नहीं ढाका जाता और ना खाट के नीचे रखा जाता। इसी तरह जब परमेश्वर का ज्ञान किसी को मिलता है और पवित्र आत्मा किसी के ऊपर उतरता है तो कोई भी व्यक्ति दिए को कभी नीचे नहीं रखता, ऊपर रखता। इसी तरह हमारे शरीर में जो दीवट का काम करती है हमारी आंखें जो हैं वो एक दीवट जैसे स्थान पे हैं और हमारे सबसे पहले देखने के नज़रिए को बदलता है जो ज्ञान ऊपर से आता है। जो आत्मा का दिया हमारे अंदर जलता है वो सबसे पहले हमारे देखने के नज़रिए को चेंज करता है। और जब लोग हमारे पास आते हैं और उस प्रकाश को वो लोग भी देखते हैं तब वो जान जाते हैं, क्योंकि परमेश्वर के आत्मा से कुछ छुपा नहीं जो प्रकट ना हो, और ना कुछ गुप्त है जो जाना ना जाए, प्रकट ना हो। इसलिए जब पवित्र आत्मा आपके अंदर है, उसकी रोशनी ज्योति आपके अंदर है, तो जब जो लोग आपके निकट आएंगे आपके ऊपर उनकी गुप्त बातें भी प्रकट होंगी।
और तब लोग जान लेंगे कि परमेश्वर तुम्हारे पास है, क्योंकि जो दिया है वो दूसरे के जीवन के अंधेरे में भी प्रकाश पहुंचाता है। इसी तरह तुम्हारा प्रकाश जो ऊपर से जो ज्ञान आता है परमेश्वर से, जो पवित्र आत्मा तुम्हें मिला है, उसके द्वारा दूसरे के जीवन में भी वो देख सकता है कि उसके जीवन में क्या क्या अंधेरा है, ताकि वो उसके अंदर भी दिया जल सके। इसलिए चौकस रहो तुम किस रीति से सुनते हो। सुनने वाला भी परमेश्वर की बातें ध्यान से सुने और समझे उसको कि किस रीति से सुनता है, क्योंकि यदि वो ठीक रीति से सुनेगा तो उसको कुछ प्राप्त होगा, यदि वो ठीक रीति से नहीं सुनेगा तो वो खो देगा बहुमूल्य बातों को। इसलिए जिसके पास है उसके पास और दिया जाएगा, और जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा। जो लापरवाही करेगा वो जो उसके पास है वो उसको भी गवा देगा, क्योंकि उसने परमेश्वर की सच्चाई उसके पास आई और उसने उसको ग्रहण नहीं किया, इसलिए उसके पास जो है वो भी किसी काम का नहीं रहता, क्योंकि जब तक परमेश्वर की सच्चाई को कोई ग्रहण नहीं करता वो पूर्णतः सच्चाई में आता नहीं है। इसलिए दीपक का दृष्टांत हमें यह समझाता है कि परमेश्वर का पवित्र आत्मा वो दीपक के समान है और वो ऊपर से मिलता है स्वर्ग से, और उसके अंदर स्वर्ग का ज्ञान होता है। लेकिन इस संसार में सब जगह अंधेरा है, इसलिए वो दीवट के ऊपर रखे दिए को हमें भी संभालना है। हर व्यक्ति का अपना घर होता है, हर दीवट होती है, और जिसके घर में दिया होता है तो उस दिए को वो सुरक्षित स्थान पर संभाल के रखता है। इसी तरह हमारे शरीर के अंदर परमेश्वर का पवित्र आत्मा दिया गया है, उसकी रोशनी हमारे पास है, उसकी सुरक्षा करना हमारा फर्ज है, क्योंकि हमें परमेश्वर ने स्वयं की इच्छा दे रखी है और हमें स्वयं की इच्छा के कारण स्वयं अच्छे विवेक से परमेश्वर की बातों को मानना है, आज्ञाकारिता में चलना है, ताकि हमारी रोशनी बरकरार रहे। यीशु के महान पवित्र नाम से धन्यवाद देते हैं इस पवित्र वचन के लिए। सभी सुनने वालों के अंदर ये वचन हजार गुणा फल लाए और पवित्र आत्मा विश्वास से स्थिर करे, यीशु के नाम से, आमेन। आमेन का मतलब है ऐसा ही हो।